हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सबका teams4win में। बात करने वाले मैं अपना जो आज के लिए होगा मुकाबला वुमेन्स क्रिकेट में साउथ अफ्रीका वर्सेस बांग्लादेश के बीच में। अब जैसे इंडिया साउथ अफ्रीका का पहला मैच बड़े अनएक्सपेक्टेड रहा था, वैसे ही इनका भी रहा अनएक्सपेक्टेड। जहां उम्मीद कर रहे थे कि साउथ अफ्रीका बहुत अच्छे खासे आसानी से जीत जाएगी, वहां साउथ अफ्रीका बड़े बुरे तरीके से हार गई। बांग्लादेश बहुत आसानी से जीत गया। ऐसा लग रहा था रोल स्विच हो गए, Bangladesh South Africa playing in parallel universe, <laughs> ऐसा कुछ हो गया था। बट आज के लिए ऑब्वियसली साउथ अफ्रीका वापसी कर सकती है यहाँ से, वो भी मेरे ख्याल से दिखाएंगे कि क्यों भाई साउथ अफ्रीका में खेलना मुश्किल होता है और बांग्लादेश जैसी टीम से तो सीरीज़ नहीं हार सकते। तो वो चीज़ आज शायद देखने को मिल जाए आपको। एंड आज के लिए क्या कुछ प्रेडिक्शंस रहती है, क्या टीम बनकर आती है, सारी चीज़ें करने वाला है डिस्कस। तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। मैं देख रहा हूँ तुम लाइक में आजकल बहुत कंजूसी कर रहे हो, वीडियो देखते हो और जो इंपॉर्टेंट पिक्स रहते हैं उनका फ़ायदा उठा रहे हो, बट लाइक नहीं कर रहे हो, ऐसे नहीं चलेगा, ठीक है। जल्दी से लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। एंड पाँच लाख जल्दी से पहुँचना है ना, एक अच्छा खासा फिर गिव भी रखते हैं उसके ऊपर, बट पहले पहुँचाओ तो सही। तो पाँच लाख सब्सक्राइबर भी करने हैं, तो सब्सक्राइब जिन लोगों ने नहीं किया, नए हो चैनल पर, फटाफट से सब्सक्राइब कर लो। Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितनी भी अपडेट्स आती है, टीम्स आती है ना, वहीं पर आपको देखने को मिलती है। जो गिव अवेज रहते हैं वो भी वहीं पर रहते हैं, तो मिस बिल्कुल नहीं करना है। तो फटाफट से जाके Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। बाकी चलते हैं चलो अपने मैच के ऊपर। तो भाई सेकंड ओडीआई है सनवेस पार्क, ये साउथ अफ्रीका में भाई नाम बहुत अजीब होता है, मैं बिल्कुल नहीं लूँगा। देखो साढ़े पाँच बजे रहेगी शाम को इस मैच की हेडलाइन जो है। बाकी अगर बात करें वेन्यू स्टैट्स की, सोलह में से सात बार जो है बैटिंग फर्स्ट ने जीते हैं, नौ बार यहाँ पर जो है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने मैचेस विन किए। दो सौ आठ का यहाँ पर जो है एवरेज स्कोर है, ज़्यादा स्कोर नहीं बनता है। वुमेंस क्रिकेट में वैसे भी थोड़ा जो स्कोर है वो कम ही देखने को मिलता है और इस ग्राउंड पर थोड़ा और कम हो जाता है। तीन सौ से ऊपर भी वैसे बना है, दो बार बना है वैसे, ठीक है, बट सोलह में से दो बार तीन सौ से ऊपर, और थोड़ा सा मे भी हो सकता है कि साउथ अफ्रीका की तरफ से अगर बहुत कुछ अच्छा कर जाए तो बन जाए, बट ये अभी के लिए उस तरीका का ग्राउंड नहीं लगता है, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें कुछ रिसेंट मैचेस की, तो भाई सिक्सटी थ्री पर यहाँ पर जो है साउथ अफ्रीका की टीम 2019 में ऑल आउट हो गई थी। पाकिस्तान ने बड़ी इजीली टारगेट को चेज़ कर दिया था। नौ विकेट स्पिन के थे, चार विकेट स्पिन के। ये वाला मैच है जिसमें स्पिन को विकेट बिल्कुल नहीं मिले। आ, ये हुआ था ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर को न्यूजीलैंड साउथ अफ्रीका के बीच में, जिसमें न्यूजीलैंड ने दो सौ पैंतीस बनाए, साउथ अफ्रीका ने चेज़ कर दिया बारह विकेट पेस के, एक विकेट स्पिन का। तो मतलब ये मान के चल सकते हो दो हज़ार उन्नीस में पिच कुछ अलग ही तरीके की होती थी, बट अभी उतना कुछ नहीं है। स्कोर की बात करें तो वही भाई स्कोर तो यहाँ से आपको वैसा ही कुछ दो सौ दस दो सौ बीस के अराउंड देखने को मिल सकता है। हाँ, अभी बांग्लादेश अच्छा खेल रही है तो मैं थोड़ी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख सकता हूँ कि चलो दो सौ तीस दो सौ चालीस तक मे भी बना दें यहाँ से, ठीक है, टीम बांग्लादेश की। साउथ अफ्रीका तो थोड़ा और ज़्यादा ही बना सकती है, बाकी चीज़ शायद आसानी से कर दे वो। बाकी फोर्टीन विकेट है स्पिन के, बाईस है यहाँ से पेसर्स के, बट मोस्टली आपको विकेट जो है वो पेसर्स के ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। आ, उसके बाद में आते हैं सीधा भाई प्लेइंग इलेवन के ऊपर। तो आ, कुछ चेंजेस रहे वैसे मरीजन कैप को नहीं खिलाया गया या वो खेली नहीं, जो भी था इनका आ, पहले मैच में। तो अगर मरीजन कैप वापस आती है तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट पिक है, बट मे भी शायद कुछ इंजरी इशू था जिस वजह से मरीजन कैप नहीं खेली थी, ठीक है। अगर खेलती है तो बिल्कुल भाई वो तो सीधी कैप्टन चॉइस कैप्टन चॉइस बनेगी अपने लिए। बाकी उनके अलावा तजमन ब्रिट्स, लॉरा वोल्वार्ड्ट है। अब देखो अच्छी शुरुआत देना, मैं यहाँ सब भले आज के लिए सोचकर चल रहा हूँ कि वोल्वार्ड्ट काफ़ी ज़्यादा बेहतर कर सकती है। बांग्लादेश ऐसी टीम शायद एक बार वो जो उनका मौका था कि वह बहुत अच्छे से जीत सकती है, वो शायद पहले मैच में हो गया। अब आपको यहाँ से साउथ अफ्रीका देखने को मिले बढ़िया तरीके से। तजमन ब्रिट्स से मैं बोल रहा हूँ थोड़ी फिफ्टी फिफ्टी टाइप है। उसके बाद में ऐसे एन ए बोश है, सोलह इन्होंने बनाए थे। सुनील लूस की बात करूँ थर्टी वन देखने को मिले, वो एक्सपीरियंस, बट दिक्कत ये है ना सुनील लूस की तरफ से अभी जो ऐसे रन है ना, जो थर्टी वन, फिफ्टी थ्री, एक सौ सात, नाइन्टी थ्री या नाइन्टी थ्री तो पिछले साल के जून का है, वो यहाँ कमी देखने को मिल रहा है, अभी बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं रही है। उसके बाद में यहाँ से डेल में टकर है, फोर्टीन इन्होंने बनाए थे। एंडी क्लर्क की तरफ से सिर्फ जो है एक ही रन आया और मेन चीज़ क्या रही कि बॉलिंग नहीं कराई, ठीक है, वो यहाँ पर सबसे एक मेन फैक्टर रहा। बाकी एलिस मैरी मैक्स को खिलाया गया, अच्छी बॉलर है, थर्टी फाइव रन भी बनाए, साथ साथ एक विकेट भी निकाला। असिनालो जाफ्ता ने अट्ठारह बना दिए, डबल डिजिट में स्कोर कर दिया, मैं तो वहीं शौक हो गया था। आ, बाकी मासाबता क्लास विकेट लेस रही, मलाबा को सिर्फ एक ही विकेट मिला। इवन इनकी तरफ से थोड़े बहुत जो रन है वो भी रन पड़े थे, मतलब बनाए नहीं थे। उसके बाद में यहाँ से आयाबोंगा खाका, ये भी विकेटलेस ही गई थी। तो कुछ ज़्यादा खास तो देखने को देखो मिला नहीं पिछले मैच के बेसिस पर अगर देखें तो। ओवरऑल देखते हैं तो यहाँ से मलाबा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है। इवन देखो अगर बेस को सपोर्ट करते हुए पिच हुए तो भी मलाबा यहाँ से इंपॉर्टेंट है। उनके लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स मेरे को नहीं लगता स्पिन की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, बैटर्स खुद विकेट दे के चले जाते हैं। आ, तो मलाबा, बाकी यहाँ से खाका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और क्लास को आप ज़रूर एक सीवीसी कर सकते हो जेल की टीम में, क्यों? क्योंकि विकेट लेती है ना तो दो तीन पर ही जाती है, स्पेशली तीन तीन विकेट बहुत निकालती है। तो ग्रैंड लीग में एक सीवीसी ज़रूर आप ट्राई कर सकते हो। एलिस मैरी मैक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बैटिंग बॉलिंग आपको दोनों से पॉइंट्स देके जा सकती है। लोरा वोल्वार्ड्ट यहाँ से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक बनती है। डेलमी टकर बॉलिंग करनी तो चाहिए थी बट कराई नहीं, वो थोड़ा सा शॉकिंग डिसीजन रहा मेरे ख्याल से तो यहाँ से, बट आज के लिए ले सकते हो एने बोश या डेलमी टकर किसी एक को ले लेना। उसके बाद में आते हैं ज़रा नेक्स्ट निकल करके बेंच। तो भाई मरीजन कैप है ऑब्वियसली, अगर खेलती है तो सीवीसी चॉइस है। तुमी सेखो ने भी अगर खेले तो आई थिंक मस्ट पिक है यहाँ से, रिकॉर्ड भी अच्छा है इनका इवन इस ग्राउंड पर भी, और जहाँ तक मैं मानता हूँ ले सकते हो। अच्छी बॉलर लगती है मेरे को, पता नहीं प्लेइंग इलेवन में क्यों जगह नहीं मिलती है। वही है कि भाई यहाँ से प्लेइंग इलेवन में जगह मिले कहाँ से, मसाबदा क्लास और खाका है, फिर इस्माइल आ जाती है, तो कहाँ खेला है सेखुने को, इनको लास्ट मैच में मौका मिलता है ज़्यादातर। लारा गुडल है और उसके बाद में मेक डी रीडर है, ये खेलती है तो सीधा डेब्यू होगा इनका तो। वहीं बांग्लादेश की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो भाई ये कुछ ज़्यादा ही अनएक्सपेक्टेड तरीके से अच्छा खेल गए। इनके जो टॉप फोर प्लेयर्स थे उन्होंने ही सारे रन्स बना दिए, जैसे निगर सुल्ताना के अड़तीस नोट आउट आए, मुर्शिदा खातून ने जितने रन्स पिछले चार मैच में नहीं बनाए थे अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, उतने इन्होंने सिर्फ एक मैच में बना दिए। आपको पता है मैं इनके टोटल रन्स बनाऊँ ना, हालांकि अच्छा खेली, अच्छी बैटिंग की, नो डाउट, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं, बट इनके टोटल रन्स पता है पांच मैच में 98 है, और जिसमें से कि 98 में से 91 तो पिछली पारी में ही आए, तो तुम बाकी खुद हिसाब लगा लो कि चार मैच में कितने रन थे इनके। आ, उसके बाद में शमीमा सुल्ताना और फरगना हक जैसा, ये इनके बारे में तो ऑलरेडी मैं आपको पहले मैच में बताया था, अच्छा खेल रही है ये, इनका अच्छा साल बीता है अभी तक का, अच्छी फॉर्म में भी दिखी है। रन्स वगैरह आप इनके प्रीवियस मैचेस में देखोगे तो बढ़िया देखने को मिलते हैं। थर्टी फाइव इन्होंने यहाँ से बनाए। बाकी शमीमा सुल्ताना अच्छी शुरुआत दी इन्होंने, बाकी मेरे अकॉर्डिंग थोड़ा सा रिस्की पिक है। मे भी आज आपको यहाँ से खाकाया क्लास शुरुआत में विकेट निकालते हुए दिख जाएंगे, तो शमीमा सुल्ताना उतना ज़्यादा आज के लिए इंपॉर्टेंट नहीं मानूंगा, बट फरगना हक ज़रूर बनती है। मुर्शिदा खातून अच्छी बैटिंग की थी तो उसी बेसिस पर ले रहा हूँ, रिकॉर्ड्स तो इग्नोर करने लायक है वरना इनके। आ, उसके बाद में निगर सुल्ताना आपके पास में विकेट कीपर ऑप्शन है, ये मस्ट पिक बनती है क्योंकि दूसरा ऑप्शन तो आपके पास में सिनालो जाफ्ता है जो आठवें नौवें नंबर पर बैटिंग करने आती है। उसके बाद में ऐसे शोरना अख्तर बॉलिंग कराने की एक तरीके से बोल सकते हैं ज़रूरत ही नहीं पड़ी। फ़ाहिमा खातून यहाँ से इंपॉर्टेंट पिक बनती है, दो विकेट इन्होंने निकाले अभी तक। ओवरऑल भी अगर आप देखोगे फ़ाहिमा खातून के विकेट्स हैं और काफ़ी पुरानी खिलाड़ी हैं। उसके बाद में राबिया खान ने यहाँ से दो विकेट्स निकाले थे। आ, सुल्ताना खातून के नाम दो विकेट्स आए, काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक बनती है। विकेट की सॉरी ऑलराउंडर सेक्शन में आपको मोस्ट प्रॉब्ली जहाँ तक मेरे को याद है ऑलराउंडर सेक्शन में आपको मिल जाती है। नाहिदा अख्तर का अभी तक का साल बढ़िया रहा है, तीन विकेट इन्होंने वापस से निकाल दी। और अगर आप पिछले देखोगे भाई, पिछले पांच ओडीआई मैचेस में चार मैच ऐसे हैं जिसमें नाहिदा अख्तर ने तीन तीन विकेट्स निकाले, तो बताने की ज़रूरत तो है ही नहीं, नाहिदा अख्तर तो ऑब्वियसली मस्ट पिक बनती है। मारूफ अख्तर डिसेंट है, मैं I think so कि ठीक ठाक से पिक बनती है, आ, लेना है तो ले सकते हो, नहीं तो इग्नोर कर सकते हो। यहाँ से नाहिदा, सुल्ताना खातून, फ़ाहिमा खातून, निगर सुल्ताना, मुर्शिदा और फरगना हक है जो I think ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक बनते हैं और बाकी ज़्यादा कुछ नहीं। आ, आगे बात करते हैं बेंच प्लेयर बांग्लादेश की तरफ से। लता मंडल खिलाया नहीं गया और I think Bangladesh ना चेंजेस करेगी नहीं यहाँ से प्लेइंग इलेवन में, जीते हैं अगर करते हैं तो भाई बड़ी बेवकूफ़ी होगी। शोभाना मोस्त्री इधर से है, आ, उसके बाद में शरीफा खातून और इधर से दिशा विश्वास है जो अगर खेलते हैं तो ऑब्वियसली डेब्यू करते हुए आपको दिखेंगी। वेन्यू स्टार्ट्स की बात करें, इक्कीस मैचेस खेल चुके हैं साउथ अफ्रीका इस ग्राउंड पर, तेरह जीते हैं, सात हारे हैं, वन एकदम बढ़िया वाला रिकॉर्ड है। और वहीं पर बांग्लादेश का अच्छा नहीं है, दो मैच खेले हैं और दो के दो ये हारे बैठे। आगे निकलते हैं ज़रा भाई वेन्यू लीडर्स की बात करें कि इस ग्राउंड पर आखिर रन्स किस किस के हैं, तो वोल्वाडोट का अट्ठावन का एवरेज है, डेढ़ सौ बना चुके हैं इस ग्राउंड पर, डेढ़ सौ कंप्लीट नहीं हुआ, वन फोर्टी नाइन है इनके हाईएस्ट। मरिजन कैप ने तेरह मैच में तीन सौ सत्ताईस बनाए, छत्तीस का एवरेज है। सुनील लूस आठ मैच में एक सौ बीस, सत्रह का एवरेज। वहीं पर एंडी क्लर्क पाँच मैच में एक सौ आठ है, फिफ्टी फोर का एवरेज है इनका। अब वही है, नोट आउट नहीं है तो एवरेज थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा हुआ है, वरना तो भाई ऑन एन एवरेज अगर आप देखोगे तो बीस रन ही है एक पारी में। उसके अलावा गुडल है चार मैच में नाइन्टी वन, एक ही मैच में फिफ्टी टू आ गए थे। तो ये रहते हैं हमारे जो आज के लिए वेन्यू लीडर्स है, जिसमें स्पेशल हाईलाइट यहाँ से सिर्फ एक लोरा वोल्वार्ड्ट है। बॉलिंग सेक्शन की बात करें उसमें लिस्ट थोड़ी लंबी है। मरिजन कैप सोलह मैच में अट्ठारह, क्लास के बारह मैच में चौदह विकेट्स हैं और सुनील लूस के यहाँ से आठ मैच में दस विकेट्स निकल के आते हैं। सेखुने चार मैच में छः, एंडी क्लर्क पाँच मैच में पाँच और खाका के हैं यहाँ से भाई पाँच मैच में पाँच विकेट्स।
उसके बाद में देखो बात करें यहाँ से अपने हेड टू हेड सेक्शन की, तो उसमें भाई उन्नीस मैचेस हो चुके हैं जिसमें सोलह जीते हैं साउथ अफ्रीका की टीम ने, तीन जीते हैं बांग्लादेश इंक्लूडिंग जो उनका पिछला वाला मैच रहा। आ, उसके बाद में आगे निकल कर आते हैं तो फरगना हक यहाँ से हालांकि हेड टू हेड में सबसे ऊपर है क्योंकि भाई सबसे ज़्यादा यही खेली है, अठारह मैच में थ्री एटी सिक्स रन है twenty two point seven zero के एवरेज के साथ में। उसके बाद में यहाँ से निगर सुल्ताना जो उनकी कप्तान है बांग्लादेश की, तेरह मैच में टू फिफ्टी फाइव इनके भी हैं, तेईस का एवरेज देखने को मिलता है। कैप ने तेरह मैच में ढाई सौ बना रखे हैं, ट्वेंटी सेवन का एवरेज। उसके बाद में वोल्वार्ड्ट है सात मैच में दो सौ इकतालीस, फोर्टी एट का एवरेज। अब देखो वोल्वार्ड्ट का record obviously head to head में भी अच्छा है, वेन्यू में भी इनका फिफ्टी एट का एवरेज है, तो एक अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन आपके पास में ज़रूर बन जाती है। ये लिख दिया कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन ज़रूर है। बाकी लता मंडल नौ मैच में एक सौ छत्तीस है, ज़्यादा कुछ खास नहीं, पंद्रह का एवरेज है। शमीमा सुल्ताना वो पिछले मैच के बदौलत चार मैच में एक सौ इकतीस, थर्टी टू का एवरेज है। वैसे ओवरऑल देखा जाए तो अच्छे हैं रन शमीमा सुल्ताना के इधर से। और उसके बाद में मुर्शिदा खातून है, अब ये जो मैं आपको रिकॉर्ड बता रहा था पाँच मैच में नाइन्टी एट रन है और ट्वेंटी फोर का इनका एवरेज रहता है, नाइन्टी एट में से नाइन्टी वन वो जो पिछले मैच में आए हैं। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो मरिजन कैप है उसमें हालांकि सबसे ऊपर पंद्रह मैच में उन्नीस विकेट है, खाका के बारह मैच में भाई सत्रह, सुनील लूस ने बारह में तेरह निकाले हैं, नाहिदा अख्तर दस मैच में दस विकेट्स निकाल चुके हैं, फाहिमा खातून पाँच मैच में पाँच विकेट्स इनके हैं और क्लास के छः मैच में पाँच है। क्लास का उतना अच्छा परफॉर्मेंस रहना है जितना कि खाका का रहा है यहाँ से, ठीक है। नेक्स्ट बात करें इधर से अपना सीधा टीम के ऊपर, तो यहाँ से भाई निगर सुल्ताना रखा है मैंने, मुर्शिदा खातून को इधर से पिक किया है, वहीं पर सुनील लूस और लॉरा वोल्वार्ड्ट है। यहाँ से अगर आप चाहो तो तज़मिन ब्रिट्स को भी पिक कर सकते हो। अब जैसा कि इन्होंने बैटिंग अच्छी की थी तो वाइस कैप्टन दिया, बाकी चेंज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वाइस कैप्टन आप यहाँ से चाहो तो भाई ये एक थोड़ी सी risky option, risky vice captain option बनती है बस, हाँ बनती ज़रूर है लाभा इधर से। आ, बाकी यहाँ से शोरना अख्तर को रखा है, उसके बाद में फाहिमा खातून है, टकर है, मैक्स को रखा है, राबिया खान हो गई, नाहिदा अख्तर हो गई, तो ये हो जाती है टीम। अब यहाँ पे अगर आप एक चेंज कर सकते हो, राबिया खान की जगह पर अगर आप जाना चाहो तो भाई आ, क्या बोलते हैं, आ, खाका के साथ में आप जा सकते हो। क्लास का उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं था तो आई थिंक खाका ज़्यादा बेटर पिक यहाँ से जो बनती है। तो ये रहती है अभी के लिए जो टीम है। आ, बाकी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना। और एक अदर वाइस कैप्टन ऑप्शन जो मैं आपको बता रहा था, आ, ये भी एक बहुत एक रिस्की वाइस कैप्टन है, बट हाँ ट्राई कर सकते हो, या ग्रैंड लीग में चले जाना अगर स्मॉल लीग में ना करो तो। तो ये जाती है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ तो फटाफट से कर लो। एंड बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।